Hello everyone, welcome to Magnet Brains Competition. मैं शांतनु आपका reasoning मेंटर आ गया हूं आज एक और अमेजिंग सेशन के साथ। आज हम पढ़ने वाले coding decoding, आ, आ coding decoding नहीं, coding decoding का सब पार्ट sentence coding, जिसको कहते हैं चाइनीज कोडिंग। भैया ये एक ऐसा पैटर्न है जो आपके एग्जाम में आपको पांच नंबर दे देता है। भाई बैंकिंग का हो, एसएससी का हो, रेलवे का हो, कहीं कोई एग्जाम हो, ये पांच नंबर आपके फिक्स होते हैं। तो चलिए इस पांच नंबर को ग्रैब करना सीखते हैं। अगर आप बिगिनर हैं, आपने कभी नहीं पढ़ा इन क्वेश्चंस को, तो बड़ा मजा आने वाला है। क्यों? क्योंकि sentence coding से क्वेश्चन की भरमार होने वाली भाई, और ये क्वेश्चन की भरमार बहुत काम आती है, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करें। लेकिन एक बात बता दूं मैं आपको चलने से पहले, sentence coding को समझने से पहले, कि अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो जाइए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आपको ये सारी की सारी जो चीजें या क्लासेस मिल रही हैं ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके लिए हम आपसे कोई चार्ज नहीं करते हैं, आपसे सिर्फ आपकी पढ़ाई मांगते हैं, आपका टाइम मांगते हैं कि आप आइए सेशंस देखिए और अपनी सिलेक्शन की गारंटी देके जाइए और एक सिलेक्शन लेके ही जाइए, ठीक है ना। तो सेशन आपको अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर जरूर कर देना। तो चलो जरा शुरू करते हैं इसकी कहानी को, coding decoding की मेरे साथ। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है भाई, ये आप ध्यान से देखेंगे तो क्वेश्चन आपके सामने दे दिया गया और उसके सामने कुछ क्वेश्चंस पूछे गए। भाई एक से पांच क्वेश्चन तक पूछे जाते हैं और सिंपल लेवल पे मैं आपको बता रहा हूं coding decoding का ये वाला पार्ट, जिसको चाइनीज कोडिंग भी कहते हैं, कैसे बनाएंगे, कैसे बनाओगे भाई। देखो, should save money, should save some money का कोड दिया गया, जी लो काजी, है ना। ऐसे करते करते कोड्स आपको दे दिए गए और आपसे पूछा गया बताओ ग्रेस का कोड क्या हो जाएगा। ग्रेस का कैसे निकालेंगे इसको, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा। आपको किसका कोड पूछा है? ग्रेस का, ठीक है। What is the code for Grace, ठीक है। ये ग्रेस का जो कोड है आपको बताना है, ग्रेस का जो कोड है आपको यहां पे बताना है। तो ढूंढो पहले ग्रेस आपको कहां दिखाई दे रहा है। करने का तरीका देखो बहुत सिंपल है, आपको ढूंढना है इसमें ग्रेस कहां दिखाई दे रहा। तो पहले वाले में तो ग्रेस नहीं है, सेकंड वाले में भी ग्रेस नहीं है, थर्ड वाले में भी ग्रेस नहीं, लेकिन फोर्थ वाले में आपको ग्रेस दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब अगर फोर्थ वाले में ग्रेस दिखाई दे रहा तो उसका जो कोड होगा वो भी डेफिनेटली फोर्थ वाले में ही होगा। उसका जो कोड होगा वो भी डेफिनेटली कहां पे होगा भाई, फोर्थ वाले में ही होगा। तो एक ऐसा कोड जो सिर्फ फोर्थ में दिखाई दे रहा है वो कौन सा है? तो डब्ल्यू ई, देखो ऊपर कहीं दिखाई दे रहा है क्या? नहीं। एस ओ कहीं ऊपर दिखाई दे रहा है क्या? हाँ एस ओ दिखाई दे रहा है भाई, तो ये तो नहीं होगा। जेड ई ऊपर कहीं दिखाई दे रहा है क्या? हाँ ऊपर दिखाई दे रहा है, ये भी नहीं होगा। डी ए कहीं दिखाई दे रहा है क्या? हाँ डी ए भी दिखाई दे रहा है। इसका मतलब कंफर्म हो गया कि जो डब्ल्यू ई है वो कोड हो जाएगा ग्रेस का, क्योंकि ये एक ऐसा शब्द है जो ऊपर कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा। तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन समझ में आ गया, कितना आसान से आप क्वेश्चन को बना सकते हैं, ठीक है ना। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? डब्ल्यू ई आ जाएगा। सारे क्वेश्चन को इसी तरह से आप सॉल्व करेंगे। देखो यही सीरीज फिर से है, क्वेश्चन आपकी बार बदल गया है। क्वेश्चन क्या बदला भाई देखो, कि जी आई और एफ ई किसका कोड है, जी आई और एफ ई जो है वो किसका कोड है। तो किसका कोड है जरा देखो। तो सबसे पहले जी आई ढूंढो कहाँ दिखाई दे रहा है। पहले मैं जी आई को ढूंढ देता हूँ। ये देखो जी आई यहाँ पे दिख रहा, इसके अलावा जी आई कहीं और दिख रहा क्या? नहीं, सेकंड में नहीं है, थर्ड में नहीं है, फोर्थ में नहीं है। तो जी आई जो शब्द है वो सिर्फ फर्स्ट में दिख रहा है, तो इसका जो कोड होगा वो भी फर्स्ट में होगा। तो एक ऐसा कोड जो सिर्फ फर्स्ट में दिखाई दे रहा है भाई वो कहाँ पे है? पकड़ो जरा इसको। तो शुड सम सम, यहाँ पे देखो सेव सम मनी, तो शुड देखो इसमें नीचे कहीं है क्या? यहाँ है, तो ये नहीं होगा। सेव आपको कहीं दिखाई दे रहा है क्या? नेक्स्ट देखो सेव यहाँ दिखाई दे रहा है, नहीं होगा। Some S O M E, some की बात करें तो सेकंड में सम नहीं है, थर्ड में नहीं है, फोर्थ में नहीं है, तो ये हो सकता है। मनी की बात कर लो भाई, तो मनी हमको देखो फर्स्ट में दिखाई दे रहा है, फिर सेकंड में भी दिखाई दे रहा है, तो मनी भी नहीं हो सकता, तो आंसर हो जाएगा जी ई का कोड होना चाहिए सम। तो पहले वाले में सम दिखाई दे रहा भाई, ये आंसर हो सकता है। ये वाला कैंसिल कर दो, ये भी कैंसिल कर दो, ये भी कैंसिल कर दो, यहाँ पे सम है, तो आंसर इसका फर्स्ट और लास्ट में से कोई एक आएगा। अब जरा निकालो एफ ई का, ठीक है, एफ ई का जरा कोड निकालो तो एफ ई कहाँ दिखाई दे रहा है, तो एफ ई यहाँ दिखाई दे रहा है, और कहीं पे दिखाई दे रहा है क्या? नहीं। तो इसका मतलब अगर एफ ई जो है वो सेकंड में दिखाई दे रहा तो इसका कोड भी सेकंड में होगा। जरा देखो सेकंड वाला कौन सा ऐसा शब्द है जो सिर्फ सेकंड में दिखाई दे रहा है? देखो नोटिस करो, दे, दे नीचे भी है, नहीं होगा। मेड की बात कर लूं मैं जरा सा, तो मेड मुझे देखो यहां पे दिखाई दे रहा है सेकंड में, फर्स्ट में नहीं है, थर्ड में है क्या? नहीं है, फोर्थ में नहीं है, तो ये मेड हो सकता है, मेड यहां पर हो सकता है। बेटर की बात करूं तो जो बेटर शब्द है देखो नीचे दिखाई दे रहा है, कभी नहीं होगा। मनी ऊपर दिखाई दे रहा है, कभी नहीं होगा। मतलब कंफर्म है कि एफ ई किसका कोड है, मेड का, तो सम के साथ मेड हमको फर्स्ट में दिखाई दे रहा है, तो नो डाउट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। समझ में आई बात? बहुत आसानी से आप पांच नंबर ले सकते हैं और ये पांच नंबर आपके एग्जाम में बिना पेन चलाए आपको ग्रैब करने भाई। नेक्स्ट आ जाओ, अगला क्वेश्चन इसी से पकड़ते हैं, ग्रेस ऑफ मनी। अगर ग्रेस ऑफ मनी पे जाएं तो ग्रेस हमको लास्ट में दिखाई दे रहा है, और अभी थोड़ी देर पहले आपने निकाला था कि ग्रेस का कोड क्या होगा, डब्ल्यू ई निकाला था आप लोगों ने। देखो पहला क्वेश्चन यही था शायद ना, ये देखिए पहला क्वेश्चन पूछा था ग्रेस का और हमने क्या निकाला था, डब्ल्यू ई निकाला था। तो अब इसको मैं दोबारा से नहीं निकाल रहा, ये आपको पता है, ठीक है। ऑफ मनी, ओ एफ की बात करें तो इसमें ओ एफ कहीं दिखाई दे रहा क्या? ग्रेस ऑफ मनी की बात करें तो ओ एफ ऑफ इसमें नहीं दिखाई दे रहा है, सेकेंड में नहीं है, थर्ड में नहीं है और फोर्थ में नहीं। तो इसका मतलब ऑफ जो है वो है ही नहीं, ठीक है, ठीक है। अगर ये ऑफ इसमें नहीं है तो इसका कोड भी इसमें नहीं होगा। अब जरा देखो डब्ल्यू ई पहले कहां दिखाई दे रहा है, फर्स्ट वाले में डब्ल्यू ई है क्या? नहीं। सेकंड में है, थर्ड में नहीं है, फोर्थ में है, फिफ्थ में नहीं है। तो ये बात तो तय हो गई कि तीन ऑप्शन डायरेक्टली एलिमिनेट हो चुके हैं डब्ल्यू ई के कारण। अब जरा देखो इसमें एक ऐसा कोड ऑफ का जो इसके अंदर होगा ही नहीं, क्योंकि ऑफ तो इसमें मौजूद नहीं है। तो के ए का इसमें मौजूद है क्या? क्या है?
एस ओ, एस ओ भी मौजूद है। तो अगर का और एस ओ मौजूद है तो इसका मतलब श्योर हो गया कि जब भाई ऑफ इसमें है ही नहीं कहीं पे तो उसका कोड भी ये दोनों हो नहीं सकते जो कि इसके अंदर दिखाई दे रहे हैं, कैंसिल हो गया। अब जब तुम्हारे सामने पाँच ऑप्शंस खत्म हो गए तो तुमको टाइम बिना बिना टाइम लगाए भी आंसर तुम इसका निकाल सकते हो। आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर फोर। आपको मैं निकाल के भी दिखा रहा हूं, आपको निकाल के भी दिखा रहा हूं। मनी का कोड देखो पहले क्या होगा। मनी देखो फर्स्ट में है, सेकंड में है और कहीं दिखाई नहीं दे रहा, तो मनी का कोड भी फर्स्ट और सेकंड में कॉमन होगा। तो फर्स्ट और सेकंड में कौन सा कोड कॉमन है जरा देखो यहाँ पे, तो आप नोटिस करोगे का, यही एक ऐसा कोड है जो इसमें कॉमन है, बाकी सब अलग अलग दिखाई दे रहे हैं। तो यानी हमको देखो कि डब्ल्यू के साथ का आ गया, अब वाई ओ यू यो है, ये शब्द या ये कोड इसमें कहीं दिखाई दे ही नहीं रहा। तो ऑब्वियस सी बात अगर ऑफ नहीं है इसके अंदर तो इसका कोड भी इसके अंदर नहीं होगा। तो इसका मतलब आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर्थ वाला आंसर होगा। तो ध्यान रखना, आसानी से क्वेश्चन ड्रॉ कर सकते हो। और अच्छी बात क्या है, एक सेंटेंस से बहुत सारे कोडिंग्स आपको सॉल्व करने मिल सकती है, ठीक है ना। चलिए आई विश आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। लो भाई अगला ट्राई करो जरा सा, अगले के लिए पूरा चेंज हो गया, देखो ध्यान से। अब मैं मुझे उम्मीद है कि आप इसका आंसर आराम से दे सकते हैं। ट्राई कीजिए जरा इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, कैसे इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे। लेट्स सी, आपसे किसका पूछा गया भाई? पुश रैकेट क्लोज, तीन एक साथ दिए गए, पुश रैकेट क्लोज। तो निकालो जरा पुश रैकेट क्लोज में सबसे पहले पुश की बात करते हैं, P U S H. First वाले में पुश, पुश नहीं है, सेकंड में है भाई पुश, थर्ड में पुश नहीं है, है क्या? हाँ थर्ड में भी है, और फोर्थ में पुश नहीं है। तो पुश जो है वो सेकंड और थर्ड में है। तो सेकंड और थर्ड में कौन सा कोड है जो कॉमन है? तो यू ए की बात करें, यू ए इस पे दिखाई नहीं दे रहा। डबल ओ की बात करें, इसमें दिखाई नहीं दे रहा, तो क्यू ए इसमें मिल जाएगा। तो एक बात कंफर्म हो गई कि पुश का कोड क्यू ए हो जाएगा, और क्यू ए अगर हो जाएगा तो पहला ऑप्शन कैंसिल कर दो, दूसरा ऑप्शन कैंसिल कर दो, तीसरा और चौथे में देखो क्यू ए मौजूद है। चलो अब आगे जाते हैं, रैकेट की बात करते हैं। अगर रैकेट की बात करें भाई तो रैकेट में अगर रैकेट की बात करें तो रैकेट देखो यहां कहां दिखाई दे रहा, ये देखो रैकेट है एक यहां पर, रैकेट यहां पे। सर फर्स्ट सेकंड और फोर्थ में रैकेट दिखाई दे रहा, तो इनका कोड भी सेकंड और फोर्थ में होगा। तो सेकंड और फोर्थ में देखो ऐसा कौन सा शब्द है जो सेकंड और फोर्थ में कॉमन दिखाई दे रहा है, तो यू ए। अगर बात करें यू ए की तो यहां दिखाई दे रहा है क्या? यू ए नहीं दिखाई दे रहा, तो ये तो नहीं होगा भाई। इसके अलावा डबल ओ की बात करें तो डबल ओ दिखाई दे रहा है भाई, ये देखो, लेकिन डबल ओ और कहीं तो नहीं है, नहीं है तो ये हो सकता है, हो सकता है, होगा नहीं। क्यू ए, अच्छा क्यू ए तो वैसे ही नहीं हो सकता क्योंकि क्यू ए डेफिनेटली कोड किसका था, पुश का। तो मुझे डबल ओ कोड मिल गया, तो क्यू ए के साथ डबल ओ मुझे चाहिए भाई।
अब जरा देखो इसमें क्यू ए के साथ डबल ओ है क्या? नहीं है, तो बेझिझक आंसर लगा दीजिए ऑप्शन नंबर डी। लेकिन, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पे बच्चे डी ऑप्शन के साथ जाएंगे, लेकिन एक बात ध्यान रखना यहाँ पे नन ऑफ दीज भी है, तो हो सकता है कि ये आंसर भी गलत हो, तो आप चेक कर लेना कब, जब नन ऑफ दीज आपको ऑप्शन में दिखाई दे बेटा, ठीक है ना। तो जरा चेक कर लो भाई क्लोज का आंसर क्या होगा। अब अगर क्लोज का आंसर चेक करें तो क्या हो सकता है, सबसे पहले ढूंढ लो क्लोज है भी कि नहीं। तो पहले वाले में क्लोज नहीं, सेकंड वाले में क्लोज नहीं, थर्ड वाले में क्लोज है, फोर्थ वाले में क्लोज नहीं है। तो क्लोज जो शब्द है वो सिर्फ और सिर्फ थर्ड में है, तो इसका कोड भी सिर्फ थर्ड होगा। तो जरा देखो थर्ड में बात करें ई ओ, ई ओ कहीं दिखाई दे रहा है क्या? नहीं, ठीक है, ई ओ यहां दिखाई दे रहा है बेटा, थर्ड में जो ई ओ है वो यहां दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब ये तो आंसर कभी नहीं होगा। एस आई की बात कर लें, एस आई की बात करें तो एस आई ऊपर दिखाई दे रहा है, कभी नहीं हो सकता। क्यू ए, भाई क्यू ए तो ऑलरेडी पुश का कोड हो चुका है, तो इसको हटा दो। बचा क्या? क्यू आई, तो यही तो होगा कोड इसका। और देखो क्यू आई और कहीं दिखाई नहीं दे रहा, तो हाँ जी क्यू आई इसके साथ मौजूद है। तो अब मैं बहुत ही कम से कम श्योर हूं कि इसका आंसर ये आएगा, नन ऑफ दीज नहीं आएगा। तो मैं बताना ये चाह रहा था कि अगर कहीं भी नन ऑफ दीज ऑप्शन हो तो आप बिल्कुल दो निकाल के श्योर मत हो जाना कि हाँ ये आंसर है, हो सकता है तीसरा वाला आंसर ना हो, क्योंकि ऑप्शन नन ऑफ दीज दिया गया है। बड़ी छोटी बात है, लेकिन आपको जानना बहुत जरूरी है, और ये छोटे-छोटे पॉइंट्स आपको कहीं ना कहीं एग्जाम से बाहर कर देते हैं। चलिए आ जाइए एक नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसी पर अगला क्वेश्चन आपको बताना है ई ओ किसका कोड है। ये देखो ई ओ, ये किसका कोड है, देखो जरा ई ओ किसका कोड है। ई ओ की बात करें, ये देखो यहां दिखाई दे रहा है भाई, और ई ओ कहीं दिखाई दे रहा है लास्ट वाले में। तो जो ई ओ शब्द है वो हमारा थर्ड में और लास्ट में दिखाई दे रहा है, नो डाउट। तो अगर थर्ड में और लास्ट में अगर दिखाई देगा तो इसका कोड भी डेफिनेटली इसी में होगा। तो और ये कहीं ईओ दिख रहा है क्या इसमें? नहीं। तो इसका मतलब दोनों में कौन सा शब्द है जो कॉमन है, कौन सा वर्ड है जो कॉमन है? क्लोज तो हो नहीं रहा भाई, क्लोज छोड़ दो। एक्सपेंड यहां दिखाई दे रहा है मुझे, देखो एक्सपेंड जो शब्द है वो यहां दिखाई दे रहा है, ऊपर है क्या? नहीं, तो ये होगा नहीं, हो सकता है। ट्रैक, अगर ट्रैक की बात करें ट्रैक नहीं होगा, कैंसिल। पुश, पुश की बात करें कैंसिल, तो इसका आंसर क्या आएगा भाई? एक्सपैंड आ जाएगा। आंसर क्या आएगा इसका? Expand. Answer is option number कौन सा? सी हो जाएगा। C should be the answer, answer is expand. Got it. तो भाई इस तरह से इन क्वेश्चंस को देखोगे, समझोगे और उड़ा दोगे। ये पांच नंबर अगर आपने छोड़ दिए तो याद रखना सिलेक्शन आपसे रूठ जाएगा। सिलेक्शन रूठ गया तो सर बहुत कुछ नुकसान में जाएगा। आपको सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखना है भाई किस पे, कि हमें सिलेक्शन लेना है और उसके लिए ये सारे क्वेश्चंस हमसे बनने चाहिए। लो भाई एक क्वेश्चन और आ गया इसी से, लेकिन कंडीशन चेंज हुई है, क्वेश्चन का फॉर्मेट थोड़ा चेंज हो गया। देखो जरा सा इसको ट्राई करो, मैं इसका हाई लेवल का एक सेशन लेके आऊंगा भाई। इसमें जो मेंस वाले क्वेश्चन होते हैं, हाई लेवल होती है कोडिंग, उसका अलग से सेशन लेके आऊंगा और वहां पे प्रॉपर आपको बताऊंगा, ठीक है। Document books take enhance relaxation, document book take enhance relaxation की बात अगर करते हैं तो क्या होगा इसका कंसेप्ट भैया, क्या हो जाएगा जरा निकालो।
आ, अगर बात करें इसमें तो पूछा क्या गया भाई, इसमें पूछा गया कि अगर मैन स्ट्रेस को ये कहते हैं तो बताइए डिक्रीज एफिशिएंसी का कोड क्या होगा। डिक्रीज एफिशिएंसी का कोड क्या हो जाएगा? तो सबसे पहले डिक्रीज ढूंढ लो, सबसे पहले डिक्रीज ढूंढो। तो पहले वाले में डिक्रीज है क्या? पहले वाले में नहीं है। दूसरे वाले में डिक्रीज है? बिल्कुल है। तीसरे वाले में डिक्रीज है क्या? नहीं है। चौथे वाले में डिक्रीज है क्या? नहीं है। तो डिक्रीज जो शब्द था वो सिर्फ और सिर्फ हमको सेकंड में दिखाई दिया, ठीक है। अब जरा सोचो, इसके अलावा बात करें तो डिक्रीज का कोड क्या होगा, ढूंढो जरा सा। तो डिक्रीज कोड इसमें देखो अगर इसी में दिखाई दे रहा है, किसमें, फर्स्ट के बाद सेकंड में अगर ये है तो इसका कोड भी सिर्फ सेकंड में होगा। अब एक ऐसा कोड जो सिर्फ सेकंड में हो बाकी कहीं ना हो, वो कौन सा है? तो एस ए, एस ए देखो जरा सा ऊपर है क्या? नहीं। इसमें सामने दिखाई दे रहा है क्या? नहीं। इसमें नीचे वाले में दिखाई दे रहा है क्या? एस ए नहीं दिखाई दे रहा। तो ये पॉसिबल सिचुएशन बन रही। हालांकि अभी हम इनसे भी मदद लेंगे, इनसे मदद लेंगे, ठीक है, लेकिन रुकना जरा सा। लेकिन एक बात बताओ, आगे देख लो जरा सा, रिलैक्स। इसके अलावा और कोई सब, ये देखो एस ए के अलावा डी जेड, डी जेड ऊपर है क्या? नहीं है। डी जेड यहां कहीं है क्या? बिल्कुल है, तो डी जेड तो नहीं हो सकता। एस टी की बात करें ऊपर है, नहीं होगा। पी डी की बात करें, पी डी, अगर पी डी की बात करें तो पी डी हमको देखो यहाँ पे कहीं दिखाई दे रहा है, फर्स्ट में नहीं है, इसमें भी नहीं है, और लास्ट वाले में पी डी दिखाई दे रहा है हमको, तो ये भी नहीं होगा। अब बचा क्या? एम एन, एम एन ऊपर है क्या? नहीं। इसमें है क्या? नहीं। इसमें है क्या? नहीं। तो हमारे पास दो कोड बच गए, एक बच गया एस ए और एक बच गया एम एन। तो अब यहां पर हमको डिक्रीजेस का पता चला कि इनमें से कोई एक होगा। अब इसके लिए एग्जामिनर ने एक हिंट दे दिया। हिंट क्या दे दिया है कि मैन स्ट्रेस का कोड है एस ए एन पी। तो यहां पे मैं एक और शब्द अगर लिख दूं यहां पे इसी के नीचे ऐसे मैन और स्ट्रेस, ठीक है, ऐसे लिख दूं, और उसका कोड क्या लिख दूं मैं, एस ए एन पी। तो आप कहोगे कि सर एस ए यहां दिख रहा और एस ए यहां भी तो दिख रहा, इसका मतलब एस ए कोड किसी और का हो जाएगा, डेफिनेटली मैन का हो जाएगा, ठीक है। तो एस ए कोड भी यहां से कैंसिल हो गया। अब मैं श्योर हो गया कि भाई मैन का कोड, एम एन का कोड जो है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज का। तो एम एन हमको फर्स्ट में दिखाई दे रहा, सेकंड में दिखाई दे रहा, थर्ड और फोर्थ में तो गायब है। समझ में आई बात? ऐसे पकड़ते हैं इसको। चलिए अब जरा हेल्प कर लेते हैं आगे की। एफिशिएंसी पकड़ लो भाई, एफिशिएंसी का कोड क्या हो जाएगा जरा वो देख लेते हैं। एफिशिएंसी का कोड क्या हो जाएगा जरा वो देख लेते हैं। अब देखो इसको भी कंसीडर करूंगा मैं। एफिशिएंसी पहले में नहीं है, एफिशिएंसी जो है वो सेकंड में नहीं है, एफिशिएंसी थर्ड में नहीं है, और एफिशिएंसी जो है वो फोर्थ में नहीं। जरा देखो एक बार फिर से, आ, डॉक्यूमेंट एफिशिएंसी है ना भाई, हाँ, इसमें फर्स्ट वाले में तो गायब है, नहीं है। दूसरे में देखो जरा सा, नहीं है। तीसरे में अगर देख लो आप, इसमें भी नहीं है, फोर्थ वाले में भी नहीं है। तो इसका मतलब देखा जाए तो एफिशिएंसी शब्द ही नहीं है इसमें। वही रूल लगेगा कि अगर जो शब्द, जो वर्ड आपके ऑप्शंस में है ही नहीं, मतलब सीरीज में नहीं है, तो उसके आंसर भी तो उसमें नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे एम एन और एम एन के साथ दो चीजें दिखाई देनी, पी डी है तो पी डी इसमें दिखाई दे रहा है क्या? तो आप कहोगे हाँ सर पी डी तो हमको देखो दिखाई दे रहा है, नीचे भी दिखाई दे रहा है यहाँ पे पी डी और यहाँ भी दिखाई दे रहा है। तो पीडी अगर है तो पीडी तो कोड कभी नहीं हो सकता एमएन के साथ, क्यों? क्योंकि पीडी तो ऑलरेडी किसी का कोड है और यहाँ पे जो एफिशिएंसी दी गई है वो जब इसमें है ही नहीं तो इसका कोड भी इसमें नहीं होगा। तो अब मैं श्योर हूँ कि इसका आंसर ऑप्शन सेकंड आ जाएगा। क्यों? क्योंकि सी एक्स आपको कोड कहीं दिखाई नहीं देगा, सी एक्स कहीं कोड दिखाई नहीं देगा, तो सी एक्स कंफर्म मान लिया जाएगा किसका कोड बेटा, सी एक्स माना जाएगा एफिशिएंसी का कोड। क्यों? क्योंकि जब एफिशिएंसी नहीं है तो उसका कोड भी नहीं होगा इसमें। तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। बहुत ही अच्छे से आप इसको समझ लीजिए, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेट करके भाई पीडी और डब्ल्यू एक्स का कोड क्या होगा? तो पीडी का तो तुमने अभी भी निकाला, जो पीडी था उसका तुमने कोड अभी अभी निकाला है। देखो पीडी यहां दिखाई दे रहा और पीडी लास्ट में दिखाई दे रहा, और कहीं पीडी है क्या? नहीं है भाई। तो इसमें मतलब सेकंड में और फोर्थ में कौन सा वर्ड कॉमन है? Good man decrease relaxation proof. यहां पे देखो गुड रिलैक्सेशन, ठीक है, मुझे देखो यहाँ पे गुड दिखाई दे रहा है, अब गुड कहीं और तो नहीं है, लेकिन रिलैक्सेशन देखो यहाँ भी है, रिलैक्सेशन यहाँ भी है, रिलैक्सेशन यहाँ भी है। अब चूंकि पीडी हमारा सेकंड और लास्ट में ही है तो इसका मतलब कंफर्म हो गया कि गुड का कोड पीडी हो जाएगा। यहाँ पर गुड दिखाई दे रहा है क्या? एक जगह दिखाई दे रहा है, नोटिस करो, गुड जो है हमको एक जगह दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब गुड का कोड ये हो जाएगा। और जैसे ही गुड आया तो बाकी में तो गुड है ही नहीं इसमें, तो आंसर यही होना चाहिए, क्योंकि डब्ल्यू एक्स क्या रिलैक्सेशन का है, तो रिलैक्सेशन फर्स्ट में है, सेकंड में है और लास्ट में, तो इन तीनों में देखो डब्ल्यू एक्स कॉमन दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है? देखो जरा सा, इन तीनों में क्या डब्ल्यू एक्स कॉमन दिखाई दे रहा है? रिलैक्सेशन का कोड चेक कर लो कहीं कुछ मिस्टेक ना हो तो। तो पहले वाले में डब्ल्यू एक्स दिखाई दे रहा है, सेकंड वाले में डब्ल्यू एक्स दिखाई दे रहा है क्या? नहीं दिखाई दे रहा है भाई। और लास्ट वाले में डब्ल्यू एक्स दिखाई जरूर दे रहा है। एक मिनट जरा चेक करो फिर से, एक मिनट इसको चेक कर लेते हैं। पीडी का कोड पहले निकालो, पहले पीडी का कोड निकालो जरा सही से। पीडी हमको यहां दिखाई दिया, पीडी हमको लास्ट में दिखाई दिया, तो इन दोनों में जो कोड होगा वो कॉमन होगा। पीडी और कहीं तो नहीं है ना भाई, फर्स्ट में नहीं है, थर्ड में नहीं है, थर्ड में नहीं है, फोर्थ में। तो जरा देखो गुड, गुड जो है वो सेकंड में है, लास्ट में। क्या गुड और कहीं दिखाई दे रहा है क्या? ऊपर देखो, गुड ऊपर कहीं दिखाई दे रहा है क्या? नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है। इसमें गुड है, थर्ड वाले में गुड है क्या? नहीं, इसमें। तो इसका मतलब गुड जो है कोड हो सकता है। मैन की बात करें तो मैन देखो ऊपर है क्या? नहीं। मैन इधर भी कहीं दिखाई नहीं दे रहा, तो ये भी नहीं होगा भाई। डिक्रीजेस, अगर डिक्रीजेस की बात करें तो क्या इसमें डिक्रीजेस कहीं दिखाई दे रहा है? नहीं, तो ये भी नहीं होगा। रिलैक्सेशन जरूर इसमें कॉमन है, लेकिन रिलैक्सेशन ऊपर भी है, तो मैं श्योर था कि गुड हो जाएगा। इसका मतलब ये सारे ऑप्शन तो कैंसिल हैं, ये जो है गुड ये तो मिल गया।
अब डब्ल्यू एक्स किसका कोड है, जरा देखो डब्ल्यू एक्स कहां कहां दिखाई दे रहा है, हटाओ जरा इसको, इसको हटाओ जरा, डब्ल्यू एक्स ढूंढो कहां कहां दिखाई दे रहा है। तो डब्ल्यू एक्स फर्स्ट वाले में है, डब्ल्यू एक्स हमारा दिखाई दे रहा है कहां पे, लास्ट वाले में, ठीक है। और कहीं डब्ल्यू एक्स दिखाई दे रहा है क्या, फर्स्ट वाले में दिखाई दे रहा और लास्ट वाले में दिखाई दे रहा है। तो फर्स्ट और लास्ट में कौन सा शब्द है जो कॉमन दिखाई दे रहा है, तो इन दोनों में अगर लास्ट में देखा जाए तो डॉक्यूमेंट इसमें है क्या, डॉक्यूमेंट इसमें नहीं है। बुक्स इसमें है क्या, हाँ बुक्स इसमें दिखाई दे रही भाई, बुक्स और कहीं तो दिखाई नहीं दे रही इसमें। सेकंड थर्ड में बुक्स नहीं है और सेकंड में भी बुक्स नहीं है, ठीक है, बुक्स हो सकती। टेक की बात करें, क्या इसमें टेक है, नहीं है, ये भी नहीं होगा। इनहेंस की बात करें, ये भी नहीं है। रिलैक्सेशन जरूर है, लेकिन रिलैक्सेशन थर्ड में भी दिखाई दे रहा है, तो रिलैक्सेशन कोड तो नहीं हो सकता है भाई, रिलैक्सेशन कोड तो नहीं हो सकता है। इसका मतलब कंफर्म है कि इसका जो कोड होगा वो क्या होगा, डब्ल्यू एक्स किसका कोड होगा, बुक्स का। और गुड के साथ बुक्स हमको दिखाई नहीं दे रही है भाई, तो यहाँ पर इसका आंसर फिर लगाओगे नन ऑफ दिस. देखो ये जो मैं गलती कह रहा था आप करोगे ना, वो गलती यही हो सकती कि आपने गुड लगा दिया और आगे रिलैक्सेशन वाला टिक कर दिया। हो सकता है आंसर हमारा नन ऑफ दीज हो और हमें छुपा के दे दिया गया भाई। डब्ल्यू एक्स का कोड बुक का। अच्छा रिलैक्सेशन का अगर मैं ढूंढूं तो रिलैक्सेशन का कोड क्या होगा वो चेक करो जरा सा एक बार। रिलैक्सेशन का, रिलैक्सेशन फर्स्ट में है भाई, रिलैक्सेशन सेकंड में है, रिलैक्सेशन थर्ड में नहीं है, फोर्थ में दिखाई दे रहा है। तो फर्स्ट में, सेकंड में और थर्ड में, फोर्थ में कौन सा कोड कॉमन है जरा देखो। एस टी यहां पे भी है, एस टी यहां पे भी है, और लास्ट वाले में एस टी है क्या, हाँ बिल्कुल, ये देखो इसका कोड एस टी होगा जो कि वहां पे नहीं था, ठीक है ना। तो थोड़ा सा श्योर रहिएगा, छोटी सी मिस्टेक बहुत ही भारी गलती करा सकती है, और नन ऑफ दिस को बिल्कुल अंडर एस्टिमेट नहीं करना, अंडर एस्टिमेट करें तो गए भाई। ये देखो अगला क्वेश्चन आ गया, ना का कोड क्या होगा। देखो सीरीज चेंज हो गई है, वही है, तो सीरीज पूरी चेंज हो गई है, सामने सामने बहुत सिंपल तरीके से लिखा गया है। तो यहाँ पे देखो एन ए किसका कोड हो जाएगा, मुझे लगता है कि इसका आंसर आप आसानी के साथ बना लेंगे। एन ए किसका कोड होगा देखो जरा सा। अब आप एन ए की बात करेंगे ना तो एन ए देखो फर्स्ट में तो दिखाई दे रहा है, सेकंड में दिखाई दे रहा है, थर्ड में नहीं दिखाई दे रहा है, फोर्थ में दिखाई नहीं दे रहा है। तो एन ए जो है वो सिर्फ हमारा पहले और दूसरे में है, तो इसका कोड भी फर्स्ट और सेकंड होगा। तो देखो जरा सा, कर्टेन्स यहाँ दिखाई दे रहा है, इसमें है क्या, नहीं, कैंसिल करो। फॉल अगर इसमें दिखाई दे रहा है, फॉल है, फॉल लेकिन नीचे भी है, तो ये भी नहीं हो सकता भाई, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड में ही एन ए दिखाई दे रहा है। आगे देखो यहाँ पे थिएटर, ये तो है ही नहीं इसमें, कैंसिल करो। स्टार्ट की बात करें, देखो स्टार्ट कॉमन दिख रहा, अच्छा स्टार्ट और कहीं है क्या, नहीं है, तो इसका आंसर क्या आएगा, स्टार्ट आ जाएगा। ये रहा आपका answer, answer is option number D. Got it, समझ में आ गई बात, बढ़िया। नेक्स्ट पे आ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ये देखो अगला क्वेश्चन ढूंढो जरा सा, नाइन किसका कोड है या नाइन का कोड क्या है या नाइन किस चीज का कोड बना पड़ा है, यहाँ पे देखिए जरा सा, वीडियो को पॉज करिए, रिलैक्स होके इसका आंसर निकालिए जरा सा, देखते हैं क्या होगा। क्या आपके सारे आंसर्स आ रहे हैं? मुझे लगता है कंसेप्ट तो आपका क्लियर हो चुका है और ये कंसेप्ट मेरे ख्याल से आपके पाँच नंबर एग्जाम में फिक्स करके देगा, चाहे आप कोई एग्जाम देंगे, ठीक है ना। अगर आपसे पूछा गया नाइन किसका कोड है, तो पहले देखो बेटा नाइन कहाँ दिखाई दे रहा है, फर्स्ट में दिखाई दे रहा है क्या? बिल्कुल दिखाई दे रहा। सेकंड में नहीं है, थर्ड में नाइन है भाई मौजूद है, और फोर्थ में नाइन मौजूद नहीं है। इसका मतलब जो नाइन शब्द है वो पहले में अवेलेबल है और तीसरे में, तो इसका जो कोड होगा वो फर्स्ट और थर्ड में कॉमन होगा। जरा देखो डिस्ट्रक्टिव है क्या इसमें? इसमें डिस्ट्रक्टिव नहीं है तो ये तो कैंसिल हो गया। एपिडेमिक है क्या? एपिडेमिक जरूर है इसमें, देखो ध्यान से, लेकिन एपिडेमिक और कहीं तो नहीं हो रहा है, और कहीं तो नहीं है एपिडेमिक, ठीक है जरा छोड़ दो उसको। अराउंड की बात करें तो अराउंड मौजूद नहीं है, और वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड भी मौजूद नहीं, तो इसका मतलब एपिडेमिक इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, डी वाला, ठीक है ना। आंसर आएगा ऑप्शन नंबर कौन सा भाई, डी वाला आंसर आ जाएगा। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं। ये लो सीरीज वही है, क्वेश्चन चेंज हो गया। बताओ भाई डिस्ट्रक्टिव साइक्लोन का कोड क्या होगा? डिस्ट्रक्टिव साइक्लोन का कोड क्या हो जाएगा? आपको देखो यहाँ पे सारी चीजें मिलती दिखाई दे रही। डिस्ट्रक्ट, डिस्ट्रक्टिव आपको कहाँ दिखाई दे रहा है? वीडियो को पॉज करके जरा ट्राई करो बनाने का, पॉज करके वीडियो को ट्राई करो बनाने का। डिस्ट्रक्टिव साइक्लोन बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है भाई, चलो निकालें जरा इसको। आपने उम्मीद है ट्राई किया होगा और आपसे बन भी गया होगा। डिस्ट्रक्टिव यहाँ दिखाई दे रहा है, पहले डिस्ट्रक्टिव निकालो। सेकंड में डिस्ट्रक्टिव नहीं है, थर्ड में भी नहीं है, फोर्थ में है। तो जो डिस्ट्रक्टिव शब्द, शब्द है, है ना, वो डिस्ट्रक्टिव शब्द जो आपको दिखाई दे रहा है ये आपको फर्स्ट में दिखाई दे रहा है और कहाँ पे दिखाई दे रहा है, फोर्थ में दिखाई दे रहा है। तो इसका कोड भी फर्स्ट और फोर्थ में कॉमन होगा। अब एक ऐसा कोड ढूंढो जो पहले और चौथे में बिल्कुल कॉमन दिखाई दे रहा है। तो आप नोटिस करोगे कि पाइन इसमें है क्या? हाँ जी है। पाइन और कहीं तो नहीं दिखाई दे रहा, नहीं दिखाई दे रहा, तो पाइन कोड हो सकता है। फाइन इसमें दिखाई दे रहा है क्या? फाइन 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 नहीं दिखाई दे रहा, तो ये तो नहीं होगा। नाइन इसमें दिखाई दे रहा है क्या? नाइन नहीं दिखाई दे रहा। वाइन दिखाई दे रहा है क्या इसमें? वाइन भी दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब कंफर्म है कि डिस्ट्रक्टिव का जो कोड हो जाएगा वो पाइन हो जाएगा। तो पाइन मुझे फर्स्ट वाले में दिखाई नहीं दे रहा, सेकंड में है, थर्ड में है, फोर्थ में दिखाई नहीं दे रहा है और यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो अब एक काम करें, साइक्लोन ढूंढ लो जरा जल्दी से, साइक्लोन ढूंढो, इसका आंसर साइक्लोन अब कहाँ पे? साइक्लोन देखो फर्स्ट वाले में है क्या? साइक्लोन जो है वो फर्स्ट वाले में दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है। सेकंड वाले में साइक्लोन दिखाई दे रहा है क्या? बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा। थर्ड वाले में भी साइक्लोन दिखाई नहीं दे रहा और फोर्थ वाले में देखा जाए तो भी दिखाई दे नहीं रहा है, तो साइक्लोन है ही नहीं। अगर साइक्लोन इसमें नहीं है तो इसका कोड भी नहीं होगा। तो जरा देखो साइक्लोन, अगर बात करें साइन की, तो साइन शब्द इसमें कहीं दिखाई दे रहा है क्या? ऐसा ये नहीं, ये दिखाई दे रहा है मुझे। अगर ये दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब ये तो कभी आंसर नहीं होगा, क्योंकि जब ये है ही नहीं साइक्लोन तो उसका कोड कैसे होगा? लाइन एल I N E कहीं दिखाई दे रहा है क्या?
थर्ड में नहीं है, सेकंड में नहीं है लाइन, फर्स्ट और फोर्थ नहीं, तो ये बन सकता है इसका आंसर। एक बार और चेक करो, P I N E pine है क्या कहीं पे? हाँ ये देखो पी I N E दिखाई दे रहा है, इसका मतलब यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा कि ये भी कोड इसका नहीं होगा, तो इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी, क्या पाइन और लाइन, क्योंकि लाइन जो है वो साइक्लोन का कोड अपने आप मान लिया जाएगा, क्योंकि साइक्लोन में तो वो दिख ही नहीं रहा, मतलब इसमें साइक्लोन दिख ही नहीं रहा। समझ में आई बात? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो भाई इनके क्वेश्चंस को करने की जो ट्रिक होगी वो ऑलमोस्ट वही होगी, और मेरे ख्याल से आपको सेशन समझ में आ गया होगा आज का, और करना कैसे है, पाँच नंबर लेना कैसे है, वो चीज़ आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट है कि आप इन पाँच नंबर को कभी अंडर एस्टिमेट कर ही नहीं सकते। ये पाँच गए तो बहुत नुकसान होगा। देखो पजल्स आपसे बनेगी नहीं बनेगी मुझे नहीं पता, लेकिन ये 100% बन जाएगा क्योंकि ये स्कोरिंग है। कुछ थोड़ा थोड़ा ध्यान देने वाली बात क्या है कि नन ऑफ दीज को भी आप अंडर एस्टिमेट नहीं करेंगे। कोई चीज़ अगर आपके सीरीज में दिखाई नहीं दे रही तो उसका कोड भी सीरीज में दिखाई नहीं देगा। ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं आपको जो ध्यान देने हैं। समझ में आई बात? तो याद रखिएगा। उम्मीद है आपको आज का सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज सेशन को लाइक कर दो। आप हमारे Magnet Brains के ऑफिशियली वेबसाइट से जाके भी हमारे चैनल में हमें देख सकते हो, सुन सकते हो। उसके लिए आपको Magnet Brains डॉट कॉम पर जाना होगा, वहाँ पर ओपन करेंगे लिंक को तो ऐसा इंटरफेस आएगा और उसके बाद यहाँ आने के बाद आप आसानी के साथ अपने टॉप कोर्सेज पे जाइए। नीचे आपको बैंक एसएससी मिल जाएगा, वहाँ से आप बैंक एसएससी क्लिक करिए और आपको हमारे सारे कोर्सेज यहाँ पे मिल जाएंगे। किसी भी एक कोर्स को क्लिक करेंगे तो प्रॉपर तरीके से हमारा सेशन खुल, जैसे आपने आईबीपीएस किया क्लिक तो IBPS PO का पूरा सेगमेंट आ जाएगा। आपको बस फुल कोर्स पे जाना है। जैसे ही आप फुल कोर्स पे टिक करेंगे आपके सामने पूरी हमारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी और ये क्लासेस जो हैं वो बिल्कुल क्लासी होंगी और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी। तो ये सब चीज़ें आपके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है भाई। अगर आपने देख लिया नेक्स्ट पे जाना तो यहीं से आप नेक्स्ट जा सकते हैं, आपको सेशंस मिलता जाएगा। बस ध्यान रखो भाई, सेशन को देखो तो हमारी मेहनत को थोड़ा सा अप्रिशिएट करो, लाइक करो, शेयर कर दो, ये काम कर दो और आपको मज़ा आता है तभी करो, नहीं आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हम खुश हैं इसमें भी, आप बस सिलेक्शन ले लो, वो हमारे लिए बहुत मैटर करेगा, ठीक है भाई। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब का सेशन आप जरूर कर दीजिएगा और आपको ये पता होगा कि सब कुछ बिल्कुल फ्री है तो आप इसको एंजॉय कीजिए, सिलेक्शन लीजिए और जितना ज़्यादा हो सकता है अपने दोस्तों से, अपने कलीग से इसको शेयर जरूर करें, ठीक है ना। मिलते हैं अगली क्लास में एक और अमेजिंग कहानी के साथ। Thank you so much guys and जय हिंद।